नमस्ते, मेरा नाम वंदना है और आप हैं इस YouTube channel money travel by Vandana पर। तो इस वीडियो में मैं बताऊंगी icici bank के नए fixed deposit के रेट। कुछ रेट्स हैं जो कि बीस मई दो हज़ार बीस से अपडेट हुए हैं, चेंज हुए हैं। कुछ Interest rates हैं fixed deposit के जो कि तीन जून से चेंज हुए हैं और साथ में icici bank ने savings account के Interest rates भी चेंज किए हैं। तो इस वीडियो में आपको मिलेंगे fixed deposit के Interest rates, साथ में savings account के जो नए Interest rates हैं जो कि चार जून से एप्लीकेबल हैं वो आपको दिखेंगे। साथ में जो विड्रोवल चार्जेज हैं, अगर आप icici bank में आपकी कोई fixed deposit है या आप कराने की सोच रहे हैं तो icici bank की fixed deposit पे विड्रोवल चार्जेस क्या हैं वो भी मैं आपको यहीं पे बताऊंगी। Uh, साथ में आप अपने पैसे को कैसे सेफ गार्ड कर सकते हैं या फिर बैंक में कितना पैसा आपका सुरक्षित है वो भी इस वीडियो में आपको बताऊंगी। तो शुरू करती हूँ ये वीडियो, और अगर आपको वीडियो पसंद आए, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो मुझे सपोर्ट करने के लिए चैनल को नीचे Subscribe जरूर कर देना। Subscribe इंग्लिश में लिखा हुआ है, आप राइट हैंड पे देखेंगे तो आपको सारे बैंक से के जितने भी इम्पोर्टेंट अपडेट्स आते हैं किसी fixed deposit के बारे में, पोस्ट ऑफिस के बारे में, जो time to time interest rates change होते हैं पोस्ट ऑफिस के या फिर किसी भी saving scheme के, तो वो सारे आपको टाइमली मिलते रहेंगे। Subscribe जो लिखा हुआ है आप राइट हैंड पे देखेंगे इंग्लिश में रेड कलर का, उस पर क्लिक करने के बाद एक घंटी का निशान आपको वहीं पे दिखाई देगा, बेल आइकन, तो उस पर क्लिक करें। उसके बाद मेरा चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा और आपके पास सारी वीडियोस टाइमली पहुंचती रहेंगी। तो शुरू करती हूँ icici bank के fixed deposit के Interest rates, साथ में savings account के Interest rates और विड्रॉवल चार्जेस। ये आप देखिए स्क्रीन पे आप देख रहे हैं चार जून दो हज़ार बीस से savings account के interest rates icici bank ने चेंज कर दिए हैं। तो अगर आपके अकाउंट में जो बैलेंस है वो पचास लाख रुपए से नीचे है तो आपका जो इंटरेस्ट रेट है थ्री परसेंट है, ये आप देखिए। और अगर आपके अकाउंट में बैलेंस पचास लाख है या उससे ऊपर है तो आपको जो इंटरेस्ट मिलेगा आपके savings account पे वो three point five zero percent है। यहाँ पे एक बात आप ध्यान रखिए कि जो बैलेंस है वो डेली बेसिस पे क्लोजिंग टाइम पे कैलकुलेट होता है, तो ये मंथली बेसिस पे नहीं होता है। दिन के एंड पे जितना आपके अकाउंट में बैलेंस होगा वो कैलकुलेट किया जाता है, उसके बाद ये इंटरेस्ट आपके अकाउंट में पे किया जाता है। ये आप देखिए, मैंने अपनी किसी वीडियो का ही स्क्रीनशॉट दिया है, या आप यहाँ पे देखें डी I C जी सी, तो ये एक इंश्योरेंस है जो कि इंडिया में जितने भी बैंक्स हैं उनको कवर करता है। तो अगर आपकी कोई भी fixed deposit किसी भी बैंक में है या आप इस डाउट में है कि पोस्ट ऑफिस में कराएं या बैंक में कराएं, कल की डेट में बैंक कहीं डूब ना जाए, तो आपके लिए ये वीडियो देखना बहुत ज़रूरी है। ये बिल्कुल अपडेटेड इंफॉर्मेशन के साथ है और इसमें मैंने बताया है कि अगर बैंक में आपका पैसा पड़ा है fixed deposit की फॉर्म में, रेकरिंग डिपॉजिट की फॉर्म में या savings account, करंट अकाउंट की फॉर्म में, किसी भी रूप में, तो आपका किस कितना पैसा सुरक्षित है। तो ये वीडियो आप जरूर देखें। इसको आप जब ये वीडियो फिनिश होगी, ख़त्म होगी, तो उसके एंड में भी आप इसको देख सकते हो। तो डी आई सी जी सी का जो इंश्योरेंस है ये पाँच लाख रुपए का है। इसमें आपके जितने भी fixed deposit है उस बैंक में, करंट अकाउंट, savings account का बैलेंस, साथ में रेकरिंग डिपॉजिट, तो सबको मिला के पाँच लाख रुपए तक आपका सुरक्षित है। तो ये वीडियो आप देखें, अगर आपको पसंद आए तो इसको शेयर जरूर करें अपने नॉन रिलेटिव फ्रेंड्स के साथ। अब आप देखिए, ये मैंने Interest rates बताए हैं। अब यहाँ पे आप दो टेबल देख रहे हैं, ये जो आप देख रहे हैं ये कर्सर पे ध्यान दीजिएगा, मैं इससे बता रही हूँ आपको। तो ये जो fixed deposit है icici bank की दो फिक्स्ड डिपॉजिट्स के बारे में मैंने बताया। तो ये फर्स्ट सेगमेंट क्या है, विद प्रीमेच्योर विड्रॉवल फैसिलिटी। इसका मतलब ये है कि अगर सपोज आप एक fixed deposit करते हैं जो कि दो साल के लिए है, तो दो साल से पहले अगर आपको पैसे की जरूरत पड़ती है तो आप अपनी fixed deposit को ब्रेक कर सकते हैं, निकलवा सकते हैं, तोड़ सकते हैं। तो ये Interest rates ऐसी ही fixed deposit के लिए है जिसको आप चाहे तो टाइम से पहले निकलवा भी सकते हैं। तो ये जो Interest rates हैं डोमेस्टिक fixed deposit, मतलब अगर आप रेजिडेंट इंडियन हैं, आपने FD की है, आप नॉर्मल पर्सन हैं जो इंडिया में रह रहे हैं, भारत में रह रहे हैं, तो अगर आपने fixed deposit की है, अगर आप एन आर आई हैं और आपकी fixed deposit या तो एन आर ओ है या एन आर ई है। अब ये एन आर ओ और N R E fixed deposit में क्या डिफरेंस है, इसके लिए भी मैंने एक वीडियो बनाई है, वो भी आप देख सकते हो मेरे चैनल पे। अब ये ध्यान रखिए, N R E fixed deposit जो होती है, अगर आप N R E fixed deposit को एक साल से पहले ब्रेक करते हैं तो आपको कोई इंटरेस्ट नहीं मिलता है। तो इस बात का हमेशा ध्यान रखिए। और ये बिल्कुल ही टैक्स फ्री होती है, जबकि एन आर ओ है वो हाईएस्ट टैक्स स्लैब की ब्रैकेट में आता है और इस पे टी डी एस डिडक्ट किया जाता है, वो भी हाईएस्ट टैक्स स्लैब के अकॉर्डिंग। तो अब आप देखिए, ये जो Interest rates हैं, अगर आपकी fixed deposit पाँच करोड़ से कम है तो इंटरेस्ट रेट क्या होंगे। ये जो टेबल है इसमें सबसे पहले मैच्योरिटी पीरियड पीरियड है, कितने टाइम के अगर आप fixed deposit करते हैं तो आपको कितना इंटरेस्ट मिलेगा, ब्याज मिलेगा। अब ये है दिन के हिसाब से, आपने सपोज इक्यानवे डेज टू एक सौ बीस डेज के बीच की fixed deposit की है, या फिर मैं कहूँ कि एक साल से तीन सौ नवासी डेज के बीच का टाइम पीरियड चूज किया है आपने अपनी fixed deposit के लिए, तो इंटरेस्ट क्या होगा। आप अगर नॉर्मल कैटेगरी में है, सीनियर सिटीजन नहीं है, आपकी जो उम्र है वो साठ साल से नीचे ही है, तो आपको मिलेगा five point five five percent.
अगर आपकी जो fixed deposit आपने सीनियर सिटीजन होके कराई है, साठ साल से ऊपर हैं आप, तो आपको जो मिलेगा वो point five zero percent extra मिलेगा, six point zero five percent. अब आप यहाँ से देख सकते हैं ये है टेन्योर, टाइम पीरियड, कितने टाइम के आप अपनी fixed deposit बुक कराते हैं। बैंक्स बहुत ही फ्लेक्सिबल हैं। आप यहाँ देखिए, आप सेवन डेज से पहले अगर आप अपने fixed deposit तोड़ते हैं, निकलवाते हैं, तो आपको कोई ब्याज नहीं मिलेगा। तो आ, सात दिन से लेके आप जब भी fixed deposit कराते हैं, कहीं भी आपको जरूरत पड़ती है तो आप विड्रॉ कर सकते हो। और जो मोस्टली बैंक्स हैं वो विड्रोवल में भी आप फुल विड्रोवल और पार्शियल विड्रोवल भी कर सकते हो। इसका मतलब ये है कि अगर आपके एक करोड़ की fixed deposit है तो आप चाहो तो सिर्फ दस लाख रुपए भी निकलवा सकते हो, और जो आपको पेनल्टी देना होगा वो सिर्फ दस लाख पे देना होगा, ना कि एक करोड़ पे। और जो बाकी का अमाउंट होता है नाइन्टी लाख, जैसे कि मैं सिर्फ एग्जाम्पल दे रही हूँ, उदाहरण दे रही हूँ, तो वो आपका चलता रहेगा उसी इंटरेस्ट पे जो कि आपने पहले बुक कराया था, उसी पे आपका ऐसे ही चलता रहेगा। तो ये बहुत अच्छी बात है बैंक्स की, बैंक्स बहुत ही फ्लेक्सिबल है। अब आप देखिए ये टाइम पीरियड है। अब जो लास्ट में आप देख रहे हैं ये है एटी सी के अंडर जो fixed deposit आती है, जो कि पाँच साल की है। इसमें आप मैक्सिमम अमाउंट इन्वेस्ट कर सकते हो डेढ़ लाख रुपए का, one point five zero lakhs. इसका जो इंटरेस्ट रेट है वो five point seven five percent है। अगर आप सीनियर सिटीजन हैं तो भी आपको पाँच साल के लिए ये रखनी पड़ेगी, आप पाँच साल से पहले इसको नहीं निकाल सकते हो। ये जो पूरी कैटेगरी है आप स्क्रीन पे देख रहे हो, ये सारा आप प्रीमेच्योर विड्रॉवल कर सकते हो, मतलब टाइम से पहले भी आप निकाल सकते हो पेनल्टी पे करके, जुर्माना पे करके। लेकिन जो ये एटी सी के अंडर FD आती है इसको आप पाँच साल से पहले नहीं निकाल सकते। तो अगर आप पाँच साल की fixed deposit I C I C I bank के साथ बुक करते हैं, डेढ़ लाख रुपए तक मैक्सिमम इन्वेस्ट कर सकते हो और अपने टैक्स रिबेट पे ले सकते हो। तो ये five point seven five percent, but अगर आप सीनियर सिटीजन हैं तो six point two five percent interest rate है। तो ये टाइम पीरियड आप देखिए, इसके हिसाब से इंटरेस्ट रेट, अगर आप सीनियर सिटीजन नहीं हैं, अगर आप सीनियर सिटीजन हैं तो point five zero percent extra. तो ये जो अमाउंट है, ये जो मैं आपको इंटरेस्ट बता रही हूँ, ये दो करोड़ की fixed deposit पे है। ये बीस मई दो हज़ार बीस को चेंज हुआ था, आगे भी ये कभी भी चेंज हो सकता है, ये बैंक का डिसीजन होगा। तो बीस मई दो हज़ार बीस को ये अपडेट हुआ था, चेंज हुआ था, उससे बदल गया था। तो ये अगर आपकी fixed deposit दो करोड़ से नीचे है तो ये जनरल कैटेगरी के, और अगर आप सीनियर सिटीजन है तो ये इंटरेस्ट रेट है और ये है टाइम पीरियड। अब मैं चलती हूँ दूसरी टेबल के तरफ। तो तीन जून दो हज़ार बीस से ये नए इंटरेस्ट रेट आए हैं और ये दो करोड़ की fixed deposit या दो करोड़ से ऊपर लेकिन पांच करोड़ से कम के अमाउंट के लिए है। तो दो करोड़ या दो करोड़ से ऊपर लेकिन पांच करोड़ से नीचे का अमाउंट, तो उसके लिए fixed deposit के इंटरेस्ट रेट हैं। आप सीनियर सिटीजन हैं तो ये इंटरेस्ट रेट है। अगर आप नॉर्मल कैटेगरी में मतलब सीनियर सिटीजन नहीं है, साठ साल से नीचे ही है, तो आपका ये इंटरेस्ट है जनरल में। इसके अलावा जो ये मैच्योरिटी पीरियड है, टाइम पीरियड, ये सेम रहेगा। इसके हिसाब से आप देख सकते हो। तो मैं एक एग्जांपल देती हूँ। अगर आपने टू नाइंटी डेज की fixed deposit कराई है और आपका जो अमाउंट है वो थ्री करोड़ है, मतलब दो करोड़ से ऊपर है और पांच करोड़ से नीचे है, तो इंटरेस्ट जो आपका बनेगा टू नाइंटी डेज के हिसाब से वो four point two five percent बनेगा। अगर आप सीनियर सिटीजन हैं तो भी four point two five percent. अब इस स्लाइड में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है जो आप देख सकते हो। अब देखिए, अगर आपकी fixed deposit दो करोड़ से नीचे के अमाउंट की है तो आपको पॉइंट फाइव परसेंट एक्स्ट्रा मिल रहा है सीनियर सिटीजन होने पे। लेकिन अगर यही अमाउंट दो करोड़ से ऊपर चला जाता है तो आपका जो पॉइंट फाइव परसेंट है वो लॉस हो जाता है। तो आपको देखिए यहाँ पे फोर पॉइंट टू फाइव है तो फोर पॉइंट टू फाइव ही है, point five zero percent extra नहीं मिला है। तो अब आप देखिए कि आप दो करोड़ की लिमिट तक ही रहते हैं तो आपको इंटरेस्ट ज्यादा मिलता है। सीनियर सिटीजन्स के लिए एक और बहुत अच्छी बात है, एक गोल्डन fixed deposit है icici bank की जो कि point three zero percent extra interest देता है, पॉइंट फाइव जीरो परसेंट पर आ, उससे भी ज्यादा पॉइंट थ्री जीरो परसेंट तो एडेड है वो। तो अब मैं बेसिकली कहूँ, अगर आप गोल्डन FD की तरफ जाते हो तो सीनियर सिटीजन होने के नाते पॉइंट फाइव जीरो परसेंट तो आप लेंगे ही लेंगे। अगर आप दो करोड़ से नीचे की fixed deposit कराते हैं तो point five zero plus point three zero percent तो पॉइंट एट जीरो परसेंट का आपको बेनिफिट हो जाएगा अगर आपका अमाउंट दो करोड़ से नीचे है और आप सीनियर सिटीजन हैं। ये जो गोल्डन FD है इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगी सारी डिटेल्स के साथ icici bank की golden fixed deposit senior citizens के लिए। तो अब मैं चलती हूँ, मैं दोबारा से बता देती हूँ, ये जो स्लाइड है ये दो करोड़ से नीचे की fixed deposit के लिए जनरल कैटेगरी है, सीनियर सिटीजन के लिए है, ये टाइम पीरियड है fixed deposit का। ये जो है ये तीन जून से अपडेट हुए हैं। अगर आपकी fixed deposit दो करोड़ या उससे ऊपर लेकिन पांच करोड़ से नीचे की है तो आपको ये टेबल देखनी है। ये जनरल कैटेगरी जो कि साठ साल से नीचे हैं, ये साठ साल से ऊपर के लिए सीनियर सिटीजन के लिए ये इंटरेस्ट रेट है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। ये जो fixed deposit है ये भी प्रीमेच्योर विड्रॉवल फैसिलिटी के साथ है, मतलब जब आप टाइम के लिए जितने भी टाइम के लिए बुक करते हैं, बीच में कहीं भी आपको पैसे की जरूरत पड़ती है तो आप इसको निकलवा सकते हो। ये जो टेबल है ये पांच करोड़ या उससे ऊपर के अमाउंट के लिए है।
तो आप ये अमाउंट यहाँ से देख सकते हो। देखिए five point one zero crore to twenty four point nine zero two four point nine zero crore. तो आप देखिए अमाउंट बढ़ता जाता है, इसके हिसाब से फाइव हंड्रेड करोड़ तक जाता है, फाइव हंड्रेड करोड़ से नीचे तक। तो आप ये देखिए टेन्योर, एक fixed deposit करते हो तो कि, कितने टाइम तक अगर आप करते हो तो कितना आपको इंटरेस्ट मिलता है। तो आप यहाँ से देख सकते हो जितना भी अमाउंट है उसके हिसाब से दिया है। लेकिन यहाँ पे अगेन एक बात आप ध्यान देंगे तो सीनियर सिटीजन के लिए एक्स्ट्रा इंटरेस्ट नहीं है। तो अगर आप सीनियर सिटीजन हैं तो दो करोड़ की लिमिट में ही आप रहें एक बैंक के साथ, या फिर मैं कहूँ कि icici bank की तरफ से ये रूल है। या बहुत सारे पोस्ट ऑफिस की भी अच्छी स्कीम है, उसमें भी आप इन्वेस्ट कर सकते हो। कुछ डेट फंड्स भी हैं जो कि अच्छा करते हैं, उसमें भी आप इन्वेस्ट कर सकते हो बीइंग ए सीनियर सिटीजन। और इवन जैसे एल आई सी की वंदना वया योजना है, उसमें भी आप इन्वेस्ट कर सकते हो। उसमें फिक्स्ड इनकम होती है जस्ट लाइक पेंशन। उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाई है सीनियर सिटीजन्स के लिए, प्रधानमंत्री वया वंदना योजना P M V V Y, और even senior citizen saving scheme पे बनाई है, वो भी आप मेरे चैनल पे देख सकते हो। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। ये मैंने दिया है प्रीमेच्योर विड्रोवल चार्जेस। अगर आप कोई भी ऐसे fixed deposit करते हो जिसको आप टाइम से पहले ब्रेक भी कर सकते हो, तोड़ सकते हो अगर आपको जरूरत पड़े, जिसके इंटरेस्ट रेट मैं पहले ही कवर कर चुकी हूँ, तो आपके कितने चार्जेस कटेंगे। अब ये चार्जेस कैसे कटते हैं, सपोज मैं एग्जांपल लेती हूँ कि आपने जो fixed deposit कराई है वो तीन साल की कराई है, थ्री इयर्स की, और आप एक साल पे fixed deposit को ब्रेक करना चाहते हो, तोड़ना चाहते हो, विड्रॉ करना चाहते हो, तो आपका जो इंटरेस्ट आपने जब तीन साल के लिए fixed deposit कराई थी तो जो था वो नहीं मिलेगा। आपको जो इंटरेस्ट पे किया जाएगा वो एक साल वाला पे किया जाएगा, क्योंकि एक साल पूरा होने पे आप निकाल रहे हैं। साथ में जो एक साल का इंटरेस्ट है उसमें से भी ये पेनल्टी माइनस कर दी जाएगी, ये भी काट ली जाएगी। तो अब ये देखिए कितनी है, ये है टाइम पीरियड। अगर आपने एक साल से पहले आप निकालते हो और आपका जो अमाउंट है वो पांच करोड़ से नीचे का है तो जो पेनल्टी है वो पॉइंट फाइव जीरो परसेंट है। लेकिन अगर आपका जो fixed deposit का अमाउंट वो पांच करोड़ या उससे ऊपर का है तो भी आपकी पेनल्टी सेम है पॉइंट फाइव जीरो परसेंट। अगर आप एक साल पूरा होने के बाद करते निकालते हो, एक साल या उससे ऊपर का टाइम लेकिन पांच साल से नीचे का, तो पेनल्टी जो है वो एक परसेंट कटेगी। पांच करोड़ या उससे ऊपर में भी सेम है एक परसेंट।
पाँच साल पूरा होने के बाद आप निकालते हो, पाँच साल या प्लस में, तो आपकी पेनल्टी एक परसेंट ही है अगर आपका अमाउंट पाँच करोड़ से नीचे का है। लेकिन अगर आपके FD का अमाउंट पाँच करोड़ या उससे ऊपर है तो ये काफ़ी बढ़ जाता है, one point five zero percent. तो इसलिए अगर आप चाहें तो different different fixed deposit book कर सकते हैं। लाइक आपको अगर ज़रूरत है एक साल के बाद या आपको लग रहा है शायद मुझे ज़रूरत हो, तो बेटर है कि आप ब्रेक कर करके fixed deposit कराएं। लाइक एक fixed deposit आप पाँच साल के लिए बुक करा सकते हैं, एक तीन के लिए, एक सिक्स मंथ्स के लिए, एक एक साल के लिए। तो आपको ये क्लियर होना चाहिए fixed deposit बुक कराने से पहले कि मुझे कितने टाइम में अपने पैसे की ज़रूरत पड़ सकती है। या इवन मैं कहूँगी कुछ इमरजेंसी FD भी आप करा सकते हो, जैसे कि आपको लगता है कि शायद एक साल में कोई बड़ा खर्च आए या नहीं भी आए, तो भी आप उसको एक साल की fixed deposit करा सकते हो, बजाय कि आप बहुत लंबा सोचने के। हाँ, लेकिन सारा अमाउंट आप उसमें ना डाल के उसको सेग्रीगेट कीजिए, उसको बांट दीजिए। एक बहुत लंबी FD करा दीजिए, एक बीच के टेन्योर की, एक बहुत शॉर्ट टेन्योर की। तो अब मैं ये मैंने पेनल्टी बताई कितना आपको जितने जिस भी टाइम आप निकाल रहे हो उसका जो इंटरेस्ट होगा, जब आपने बुक कराया था उस टाइम जो इंटरेस्ट था उसमें से ये पेनल्टी, ये जो चार्जेस है, ये जो परसेंटेज है, ये माइनस कर दी जाएगी, जो कि आप स्क्रीन पे देख रहे हो अमाउंट के हिसाब से। अब ये जो आप देख रहे हो ये एक और fixed deposit है icici bank में ही। अगर आप प्रीमेच्योर विड्रॉवल फैसिलिटी नहीं लेना चाहते हो तो ये fixed deposit है। अब आप देखिए विदाउट प्रीमेच्योर विड्रॉवल फैसिलिटी, तो ये जो FD है, जो इंटरेस्ट रेट आप नीचे देख रहे हो, अगर आप ये वाली fixed deposit बुक कराते हो तो आपने जितने टाइम के लिए बुक कराई थी उससे पहले आप बिल्कुल भी नहीं निकाल पाओगे। तो जब भी आप इसको बुक करें बहुत बार सोचें उसके बाद बुक करें। ये डोमेस्टिक जो नॉर्मल रेजिडेंट इंडियन है उसके लिए, या आप अगर एन आर आई होके एन आर ओ अकाउंट में या एन आर ई अकाउंट में fixed deposit करते हैं तो भी ये आपके लिए है। अब N R O and N R E account क्या होता है, इसके लिए मैंने एक वीडियो बनाई है, आप अपने मेरे चैनल पे जाइए, आपको वो वीडियो मिल जाएगी और आप अच्छे से डिफरेंसेस समझ पाएंगे। अब आप देखिए ये है टाइम पीरियड। आप दो करोड़ से पाँच करोड़ के fixed deposit करते हैं तो ये इंटरेस्ट आपको मिलेंगे टाइम के हिसाब से। पाँच करोड़ से five point one zero crore, then ये आप देखिए अमाउंट ऐसे बढ़ता चला जाता है फाइव हंड्रेड करोड़ के नीचे तक। अब ये जो चेंजेस आए हैं ये तीन जून से आए, तीन जून दो हज़ार बीस से। ये इंटरेस्ट रेट है, ये टाइम पीरियड है और ये अमाउंट है, इसके हिसाब से आप देख सकते हो। ये हाई वैल्यू क्लाइंट्स के लिए हैं, तो आप देख सकते हो कि कितना इंटरेस्ट कितने टाइम पे दिया जा रहा है। लेकिन ध्यान रखिए जब भी आप बुक कराएं तो टाइम पीरियड को ध्यान रख के कराएं। अगर आपने दो साल की fixed deposit बुक करा दी है और आपको कभी भी जरूरत पड़ती है दो साल से पहले, तो आप बिल्कुल भी इसको ब्रेक नहीं कर पाओगे। और एक और लॉस है यहाँ पे, सीनियर सिटीजन के लिए एक्स्ट्रा इंटरेस्ट रेट नहीं रिफ्लेक्ट किए गए, दिखाई नहीं दिए हैं।
अब ये मैंने कस्टमर केयर नंबर दिया है icici bank का। आप की पर्सनल बैंकिंग है, आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हो, टोल फ्री नंबर है। Then wealth और प्राइवेट बैंकिंग के लिए एच एन आई क्लाइंट्स के लिए ये नंबर है। अगर आपकी कॉर्पोरेट जैसे कि करंट अकाउंट है आपका icici bank के साथ तो ये नंबर है। तो ये नंबर्स हैं कस्टमर केयर के, आप इन पे कॉल कर सकते हो। Then इसके बाद ये ईमेल आईडी मैंने एनआरआईज के लिए मेंशन की है। If you are N R I और any of your family member, known relative, friend is N R I, then in case they are facing any issue, then they can uh, send a email to this email address N R I at I C I C I bank dot com. Then they will get the revert as soon as possible. So, and again, this is the new slide. This is also for N R Is. So there are different different contact numbers. If you are from U S A, U K or Singapore, or email I D I have already shared, you can see this, and contact numbers. These are the contact numbers. So as per your respective country, you can contact on these uh, contact numbers in case of any need or requirement or any query uh, related to fixed deposit or any other service. So uh, ये थी मेरी वीडियो जिसमें कि मैंने आपको बताया है। अगर आप जानना चाहते हैं बैंक में आपका कितना पैसा सेफ है तो वीडियो मैं ऑलरेडी दिखा चुकी हूँ आपको, आप उसमें मेरे चैनल पे विजिट कीजिए, उसको देखिए और आपको बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन वहाँ से जानने को मिलेगी। साथ में ये जो वीडियो है अगर आपको अच्छी लगी, यूजफुल लगी तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें जिनका भी icici bank में अकाउंट है, उनके लिए बहुत यूजफुल होगी। इसके अलावा आगे भी अगर कोई fixed deposit पे अपडेट आता है, म्यूचुअल फंड्स पे, पोस्ट ऑफिस के Interest rates जो कि हर तीन महीने में चेंज होते हैं, वो मैं इस चैनल पे अपडेट करती हूँ। इंश्योरेंस, किसी भी बैंक से कोई अपडेट आता है जो कि आपके लिए जानना ज़रूरी हो एज अ कस्टमर, तो वो सब मैं इस चैनल पे लेके आती हूँ। इस चैनल को आप Subscribe जरूर कर दें, नीचे Subscribe लिखा हुआ है, आप राइट में देखेंगे इंग्लिश में, उस पर क्लिक करें, उसके बाद बेल आइकन आएगा, then all select करें, आपको सारे वीडियोस टाइम में मिलती रहेगी। और चैनल की details money travel by Vandana अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, नॉन के साथ भी शेयर करें अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी। कोई फीडबैक है चैनल को बेटर बनाने के लिए मेरे लिए, then please do share. And चलो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Stay happy, stay healthy, bye bye, take care, thank you.